आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे नवंबर के पूरे महीने में 25 सबसे ज़्यादा बिकने वाले TWO WHEELERS के बारे में। आप देख रहे हैं OkCar 247 YouTube channel. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गाड़ियों से जुड़ी जानकारियां मिलती रहे। तो शुरुआत करते हैं ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर आने वाले यामाहा फसीनो के साथ। ये एक स्कूटर है जिसकी नवंबर के महीने में पूरे भारत में दस हज़ार नौ सौ बानवे यूनिट्स बिकी हैं। एक यूनिट बराबर एक गाड़ी होता है। अक्टूबर के महीने में ये टॉप 25 की लिस्ट से बाहर था। यामाहा फसीनो की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस उनहत्तर हज़ार पाँच सौ तीस रुपये से शुरू होकर के तिहत्तर हज़ार तीस रुपये तक जाती है। ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर आई है टीवीएस की रेडियन। इस मोटरसाइकिल के नवंबर के महीने में पूरे भारत में ग्यारह हज़ार छः सौ दो यूनिट्स बिके हैं। अक्टूबर के महीने में ये गाड़ी 23 पोजीशन पर थी 20,204 यूनिट्स के साथ। टीवीएस रेडियन की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस उनसठ हज़ार नौ सौ बयालीस रुपये से शुरू होकर के छियासठ हज़ार चार सौ बयालीस रुपये तक जाती है। 23 पोजीशन पर आया है हीरो का मैस्ट्रो। हीरो मैस्ट्रो के नवंबर के महीने में पूरे भारत में 12,412 यूनिट्स बिके हैं। ये स्कूटर अक्टूबर के महीने में 20 पोजीशन पर था 23,240 यूनिट्स के साथ। हीरो मैस्ट्रो के दो वेरिएंट मार्केट में बिक रहे हैं, हीरो मैस्ट्रो एज 125 और Hero Maestro Edge 110। Hero Maestro Edge 125 की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है उनहत्तर हज़ार दो सौ पचास रुपये से और बहत्तर हज़ार नौ सौ पचास रुपये तक जाती है। और मैस्ट्रो एज 110 की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस इकसठ हज़ार चार सौ पचास रुपये से शुरू होकर के बासठ हज़ार नौ सौ पचास रुपये तक जाती है। ट्वेंटी टू पोजीशन पर आई है टीवीएस की स्पोर्ट, जिसकी नवंबर के महीने में पूरे भारत में बारह हज़ार सात सौ सतहत्तर यूनिट्स बिके हैं। ये गाड़ी अक्टूबर के महीने में 22 पोजीशन पर थी 22,217 यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस चौवन हज़ार आठ सौ पचास रुपये से शुरू होकर के इकसठ हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये तक जाती है। 21 पोजीशन पर आया है यामाहा का रे। इस स्कूटर की नवंबर के महीने में पूरे भारत में 15,238 यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर के महीने में ये ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर था 15,748 यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस उनहत्तर हज़ार पाँच सौ तीस रुपये से शुरू होती है और चौहत्तर हज़ार तीन सौ तीस रुपये तक जाती है। ट्वेंटी पोजीशन पर आया है डेस्टिनी 125। नवंबर के महीने में इस स्कूटर की 15,515 यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर के महीने में ये 18 पोजीशन पर था छब्बीस हज़ार सात सौ चौदह यूनिट्स के साथ। छियासठ हज़ार तीन सौ दस रुपये से दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है और उनहत्तर हज़ार सात सौ रुपये तक जाती है। 19 पोजीशन पर आई है यामाहा की एफ जी। इस गाड़ी की नवंबर के महीने में सोलह हज़ार दो सौ उनतालीस यूनिट्स बिकी हैं। ये 24 नंबर पे थी अक्टूबर के महीने में बीस हज़ार एक सौ चौंसठ यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस एक लाख बावन हज़ार रुपये से शुरू होती है। 18 पोजीशन पर आया है हीरो का प्लेजर। इस स्कूटर की नवंबर के महीने में 19,707 यूनिट्स बिकी हैं। ये स्कूटर अक्टूबर के महीने में 19 पोजीशन पर था तेईस हज़ार तीन सौ बानवे यूनिट्स के साथ। हीरो प्लेजर प्लस की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस छप्पन हज़ार आठ सौ रुपये से शुरू होकर के साठ हज़ार नौ सौ पचास रुपये तक जाती है। सेवनटीन पोजीशन पर आई है honda यूनिकॉर्न, जिसकी November के महीने में इक्कीस हज़ार सात सौ छियानवे यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर में भी ये सेवनटीन पोजीशन पर थी अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तेरह यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस पचानवे हज़ार एक सौ बावन रुपये से शुरू होती है। सिक्सटीन पोजीशन पर आया है टी वी एस ntorq. इस स्कूटर की November के महीने में अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सतासी यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर के महीने में भी ये सिक्सटीन पोजीशन पर ही था इकतीस हज़ार पाँच सौ चौबीस यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस अड़सठ हज़ार आठ सौ पिचासी रुपये से शुरू होकर के सतहत्तर हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये तक जाती है। फिफ्टीन पोजीशन पर आई है bajaj ct 100। November के महीने में इस गाड़ी की उनतीस हज़ार छियालीस यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर में ये ट्वेल्थ पोजीशन पर थी इक्यावन हज़ार बावन यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस चवालीस हज़ार एक सौ बाईस रुपये से शुरू होकर के इक्यावन हज़ार आठ सौ दो रुपये तक जाती है। फोर्टीन पोजीशन पर आया है honda का डियो। November के महीने में इस स्कूटर की चौंतीस हज़ार आठ सौ बारह यूनिट्स बिकी हैं। ये अक्टूबर के महीने में थर्टीन पोजीशन पर था चवालीस हज़ार छियालीस यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस इकसठ हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये से शुरू होकर के सड़सठ हज़ार आठ सौ बीस रुपये तक जाती है। थर्टीन पोजीशन पर आई है royal enfield classic 350, जिसकी November के महीने में उनतालीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी अक्टूबर के महीने में 14 पोजीशन पर थी इकतालीस हज़ार नौ सौ तिरपन यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस एक लाख इकसठ हज़ार रुपये से शुरू होकर के एक लाख छियासी हज़ार रुपये तक जाती है। ट्वेल्थ पोजीशन पर आई है हीरो की ग्लैमर। इस गाड़ी की November के महीने में उनतालीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे यूनिट्स बिकी हैं। हीरो की ग्लैमर अक्टूबर के महीने में सेवंथ पोजीशन पर थी अठहत्तर हजार चार सौ उनतालीस यूनिट्स के साथ। इसकी एक्स प्राइस इकहत्तर हजार रुपए से शुरू होकर के पिछहत्तर हजार सात सौ रुपए तक जाती है। इलेवेंथ पोजीशन पर आई है टीवीएस की अपाचे सीरीज, जिसकी November के महीने में इकतालीस हजार पाँच सौ सत्तावन यूनिट्स बिकी हैं। ये सीरीज अपाचे सीरीज अक्टूबर के महीने में फिफ्टींथ पोजीशन पर थी चालीस हजार नौ सौ तैंतालीस यूनिट्स के साथ। इसकी एक्स प्राइस आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख सकते हैं। टेंथ पोजीशन पर आई है प्लेटिना। bajaj platina के November के महीने में इकतालीस हजार पाँच सौ बहत्तर यूनिट्स बिके हैं। ये दसवीं पोजीशन पर ही थी अक्टूबर के महीने में भी साठ हजार नौ सौ सड़सठ यूनिट्स के साथ। bajaj platina के दो वेरिएंट मार्केट में बिक रहे हैं, एक तो bajaj platina 100 और bajaj platina 110 H gear. Bajaj Platina 100 की दिल्ली एक्स प्राइस इक्यावन हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये से शुरू होती है और एच गियर की दिल्ली एक्स प्राइस तिरसठ हज़ार सत्ताईस रुपये से शुरू होती है। नाइन्थ पोजीशन पर आई है suzuki access 125, जिसकी November के महीने में पैंतालीस हज़ार पाँच सौ बयासी यूनिट्स बिकी हैं। ये गाड़ी अक्टूबर के महीने में इलेवेंथ पोजीशन पर थी बावन हज़ार चार सौ इकतालीस यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये से शुरू होकर के अठहत्तर हज़ार छह सौ रुपये तक जाती है। एट्थ पोजीशन पर आई है हीरो की पैशन। इस गाड़ी की November के महीने में पूरे भारत में तिरपन हज़ार सात सौ अड़सठ यूनिट्स बिकी हैं और ये अक्टूबर के महीने में एट पोजीशन पर ही थी पिछहत्तर हज़ार पाँच सौ चालीस यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स प्राइस छियासठ हज़ार पाँच सौ रुपये से शुरू होकर के अड़सठ हज़ार सात सौ रुपये तक जाती है। सेवेंथ पोजीशन पर आया है टीवीएस का जुपिटर, जिसकी November के महीने में बासठ हज़ार छह सौ।
यूनिट्स बिकी हैं। ये स्कूटर अक्टूबर के महीने में नाइन्थ पोजीशन पर था चौहत्तर हज़ार एक सौ उनसठ यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस तिरसठ हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये से शुरू होकर के सत्तर हज़ार आठ सौ दो रुपये तक जाती है। सिक्स पोजीशन पर आया है टीवीएस का एक्सएल वन डबल ओ, जिसकी नवंबर के महीने में सत्तर हज़ार सात सौ पचास यूनिट्स बिकी है। ये एक मोपेड है। अक्टूबर के महीने में ये सिक्स पोजीशन पर था अस्सी हज़ार दो सौ अड़सठ यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस उनतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये से शुरू होती है और अड़तालीस हज़ार आठ सौ उनतालीस रुपये तक जाती है। टॉप फाइव की पोजीशन में कोई चेंज नहीं है। फिफ्थ पोजीशन पर आई है सीबी शाइन, जिसकी नवंबर के महीने में चौरानवे हज़ार चार सौ तेरह यूनिट्स बिकी हैं। इसमें सीबी शाइन और एस पी वन ट्वेंटी फाइव की कंबाइंड यूनिट्स हैं। अक्टूबर के महीने में भी ये गाड़ी फिफ्थ पोजीशन पर ही थी एक लाख अठारह हजार पाँच सौ सैंतालीस यूनिट्स के साथ। Delhi ex showroom price Honda Shine के लिए उनहत्तर हजार चार सौ पंद्रह रुपए से शुरू होकर के चौहत्तर हजार एक सौ पंद्रह रुपए तक जाती है और एस पी वन ट्वेंटी फाइव के लिए पिछहत्तर हजार दस रुपए से शुरू होकर के उनहत्तर हजार दो सौ दस रुपए तक जाती है। फोर्थ पोजीशन पर आई है बजाज की पल्सर सीरीज, जिसकी नवंबर के महीने में एक लाख चार हजार नौ सौ चार यूनिट्स बिकी हैं। अक्टूबर में भी फोर्थ पोजीशन पर ही थी ये सीरीज एक लाख अड़तीस हजार दो सौ अट्ठारह यूनिट्स के साथ। पल्सर सीरीज की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। थर्ड पोजीशन पर आई है हीरो की एच एफ डीलक्स, जिसकी नवंबर के महीने में पूरे भारत में एक लाख उनासी हजार चार सौ छब्बीस यूनिट्स बिकी हैं। ये अक्टूबर के महीने में भी थर्ड पोजीशन पर थी दो लाख तैंतीस हजार इकसठ यूनिट्स के साथ। दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस अड़तालीस हजार नौ सौ पचास रुपये से शुरू होकर के उनसठ हजार आठ सौ रुपये तक जाती है। Second highest selling two wheeler है honda का एक्टिवा। इस गाड़ी की नवंबर के महीने में पूरे भारत में दो लाख पच्चीस हजार आठ सौ बाईस यूनिट्स बिके हैं। अक्टूबर में भी honda एक्टिवा सेकंड पोजीशन पर ही था दो लाख उनतालीस हजार पाँच सौ सत्तर यूनिट्स के साथ। दो वेरिएंट मार्केट में बिकते हैं, honda एक्टिवा सिक्स जी और honda Activa one twenty five. Honda Activa six G की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस सड़सठ हज़ार तीन सौ बानवे रुपये से शुरू होती है और honda एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव की उनहत्तर हज़ार चार सौ सत्तर रुपये से। और हमेशा की तरह इस बार भी नंबर वन पोजीशन पर काबिज है हीरो की स्प्लेंडर सीरीज। hero splendor के नवंबर के महीने में दो लाख अड़तालीस हजार तीन सौ अट्ठानवे यूनिट्स बिके हैं। अक्टूबर में भी नंबर वन पोजीशन पर थी तीन लाख पंद्रह हजार सात सौ अट्ठानवे यूनिट्स के साथ। इन यूनिट्स में Hero Splendor plus, super Splendor और आई स्मार्ट के कंबाइंड यूनिट्स शामिल हैं। हीरो स्प्लेंडर प्लस की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस साठ हजार नौ सौ साठ रुपए से शुरू होती है। super splendor की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस उनहत्तर हजार चार सौ पचास रुपए से शुरू होती है और स्प्लेंडर आई स्मार्ट की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस पैंसठ हजार नौ सौ पचास रुपए से शुरू होती है। तो ये थी नवंबर के महीने में सबसे ज़्यादा बिकने वाली 25 टू व्हीलर्स। इससे पहले हम आपके लिए नवंबर के महीने में सबसे ज़्यादा बिकने वाली 25 फोर व्हीलर्स यानी कार्स के बारे में वीडियो बना चुके हैं और compact SUV, full size SUV और प्रीमियम एसयूवी के अलावा हैचबैक और सेडान का सेपरेट सेपरेट वीडियो भी बना दिया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो OkCar 247 YouTube चैनल को नीचे एक लाल बटन दिया है सब्सक्राइब का, उसको प्रेस करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहेगी। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.